अब बच्चों आ जाओ इसके ग्राफ पे। तो ग्राफ के लिए क्या करेंगे, किसका ग्राफ ड्रॉ करना है, y is equals to tan inverse tan x का हमें कर्व ड्रॉ करना है, ठीक है ना। ठीक है, डोमेन इसका क्या हो गया एक बार फिर से लिख लेते हैं। ऑल रियल नंबर से उस x को हटाना है such that x is equal to odd multiple of two n plus one into pi by two. Range क्या हो गया इस फंक्शन का, open minus pi by two to pi by two. यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्लियर है, ठीक है। अब पीरियड क्या हो गया, पीरियड पाई, और ये हमारा क्या हो गया, y is a discontinuous function, ये बात पता चल गई। तो रेंज हमारा minus pi by two to pi by two है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि ऐसे कर देखेंगे, देखो इसका कर्व अगेन ऊपर नीचे, ऊपर से पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू जाएगा, ये हो गया हमारा पाई बाई टू, ये हमारा वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस, ये लाइन हो गया y is equal to pi by two, ये लाइन की इक्वेशन हो गए y is equal to minus pi by two. अच्छा, फिर हमें पता है ना कि tan इनवर्स tan x का जो वैल्यू होगा वो x के इक्वल होगा, कब, जब x हमारा tan इनवर्स के प्रिंसिपल रेंज में हो। tan इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज क्या होता है, minus pi by two to pi by two. इसका मतलब minus pi by two to pi by two curve ऐसा हो जाएगा। मतलब कि x अगर तुमने माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू के बीच में लिया ऐसा, तो हमारा ये कर्व आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब फिर हमें क्या पता है, ये माइनस पाई बाई टू, ये हो गया पाई, ठीक है, ये हो गया मान लो थ्री पाई बाई टू। अब ये बताओ इसका पीरियड क्या है, tan इनवर्स tan x का पीरियड पाई है, तो ये तुम ऐसे देखो, जीरो के बाद कहां से रिपीट होने लगेगा, पाई के बाद रिपीट होने लगेगा, पाई के बाद वैल्यू रिपीट होने लगेगा। देखो जीरो से ये हमारा ऐसा ग्राफ बन रहा है ना ये, तो ये ग्राफ ऐसा बन रहा है, तो उसके बाद क्या मतलब है कि अगर पाई पीरियड है तो पाई के बाद ग्राफ रिपीट होने लगेगा, ठीक है। तो फिर तुम ऐसे देखो, पाई के बाद ग्राफ क्या होगा, जीरो से पाई बाई टू ऐसा कर्व है तो पाई से पाई बाई टू भी ऐसा कर्व होगा, ठीक है। और ये एग्जैक्टली यहाँ पे आके ये मिल जाएगा, यहाँ पे होल, यहाँ पे होल, क्यों? बिकॉज पाई बाई टू तो डोमेन में ही नहीं है, नहीं है फंक्शन के, ठीक है। अब देख लो यहाँ पे जीरो से पाई बाई टू, और ये देख लो यहां से यहां तक का इंटरवल देख लो, ये पूरा इंटरवल पाई है ना, इस पूरे पाई इंटरवल में कर्व तुम्हें कैसा दिख रहा है, एक ऐसे ऊपर एक ऐसे नीचे। अब ये थ्री पाई बाई टू से मान लो ये फाइव पाई बाई टू है, अब कर्व कैसे होगा बताओ, यहां से ऐसे आ गया कर्व, अब उसके बाद कैसे होगा, ये सब पे होल होगा, पाई बाई टू के और मल्टीपल में तो है ही नहीं डोमेन। तो अब देख लो तुम जीरो से पाई तक कर्व कैसा दिख रहा है, एक ऊपर एक नीचे। फिर इस इंटरवल ये देख लो, ये पूरा पाई का इंटरवल है, एक ऊपर एक नीचे, पीरियोडिक है ना। उसके बाद five pi by two plus pi by two क्या होता है, three pi. Three pi plus pi by two क्या होगा, सेवन पाई बाई टू, ठीक है। अब समझ में आ गया होगा क्या करने जा रहे हैं, कर्व कैसे बनेगा। यहाँ पे भी ये, ये हो गया हमारा minus pi minus three pi by two, ये हमारा कर्व हो गया, ठीक है। ये आगे बात समझ में, ये कर्व हो गया। ये होल इसलिए है कि ये pi by two, three pi by two तो डोमेन में नहीं है ना, five pi by two, seven pi by two, तो ये किसका कर्व हो गया, ये कर्व हो गया टेन इनवर्स टेन एक्स का, ठीक है। अगर बोला जाए कि ये बाउंडेड है तो बिल्कुल बाउंडेड है, डोमेन क्या ऑलरेडी लिख रखा है, रेंज क्या वो भी पता है, पीरियड क्या है वो भी पता है, डिसकंटिन्यूअस है तो बिल्कुल डिसकंटिन्यूअस है। अब इसका ये क्या है, इक्वेशन क्या है, तो इक्वेशन तो बहुत आसान है, सारे का स्लोप क्या है वन, इसका भी स्लोप वन है, सबका तो स्लोप वन वन है, इन सबका स्लोप वन है। इस लाइन की अगर तुम्हें इक्वेशन लिखनी है तो स्लोप तो वन है, इसका लाइन का इक्वेशन क्या हो जाएगा, y is equal to x. इस लाइन का इक्वेशन क्या होगा बताओ, y, वाई वन तो जीरो है, स्लोप वन है, तो क्या होगा x माइनस एक्स वन, तो x minus pi, x one की जगह इसका इक्वेशन क्या होगा, y is equal to x minus किस पॉइंट से पास कर रहा है फाइव पाई बाई टू, तो फाइव पाई बाई टू। इसका क्या होगा, y is equal to x minus seven pi by two. इसका क्या होगा, ये किससे पास कर रहा है, माइनस पाई से, स्लोप तो वन है, तो अब वाई वन तो जीरो है, तो स्लोप वन तो क्या होगा, एक्स प्लस पाई। ठीक है, ये बात आ गई होगी समझ में। तो ये हमारे पास कर्व किसका हो गया, टेन इनवर्स टेन एक्स का। तो ये जो कर्व बताया जा रहा है ये काफी इंपॉर्टेंट है, तो इन सारे कर्व को रट जाना है। एक तो समझ, समझने वाली बात हो गई कि समझ में कैसे आ रहा है, और अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कर्व को रट जाओ, लेकिन इतना लॉजिक इसके पीछे है ना, वो एग्जाम में आएगा नहीं, एग्जाम में तो इस पे बेस्ड क्वेश्चन आएगा। हमें क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। अब आ जाओ बच्चों नेक्स्ट कर्व। अच्छा, मैंने यहाँ भी ड्रॉ कर रखा है, देखो टेन इनवर्स टेन एक्स का कर्व ड्रॉ कर रखा है, और एक बार यहाँ पे थोड़े बड़े साइज में यहाँ पे भी दोबारा मैंने ड्रॉ कर दिया है, ठीक है। अब आ जाओ cot inverse cot x, same logic है, कहीं कोई चेंज नहीं है। अच्छा, cot x, cot inverse cot x, अब यहाँ पे देखेंगे कि कॉट एक्स जो होगा इस फंक्शन का डोमेन क्या होगा, सबसे पहली बात तो डोमेन के लिए, अच्छा ये भी बात है कि ये ठीक है, अब आगे देखो कॉट इनवर्स कॉट एक्स में डोमेन क्या होगा, जहां पे साइन एक्स जीरो हो जाए, बिकॉज कॉट एक्स क्या होता है, cos x upon sine x, तो जहां पे साइन एक्स जीरो हो जाए तो वो क्या होगा, म-, उसको हटाना होगा ऑल रियल नंबर से, तो साइन एक्स कहाँ जीरो होता है, एन पाई पे, तो ऑल रियल नंबर से हमने क्या किया, एन पाई को हटा दिया, तो ये क्या हो गया, इस फंक्शन का डोमेन आ गया। अब रेंज क्या होगा, जो कॉट इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज होगा, कॉट इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज क्या होता है, जीरो टू पाई। कॉट और कॉस एक जैसा होता है, कॉस में क्या होता है, जीरो और पाई इंक्लूडेड होता है, कॉट में जीरो और पाई एक्सक्लूडेड होता है, ठीक है। तो रेंज भी पता चल गया। अब दूसरी बात आते हैं कि क्या ये पीरियोडिक है, तो बिल्कुल पीरियोडिक है, बिकॉज कॉट पाई का पी, ये कॉट एक्स का पीरियड क्या है, पाई। डिसकंटिन्यूअस है तो बिल्कुल डिसकंटिन्यूअस है, because cot x function discontinuous होता है एन पाई पे, तो कंटिन्यूअस कॉट इनवर्स तो कंटिन्यूअस है, बट कॉट एक्स डिसकंटिन्यूअस है, तो ये डिसकंटिन्यूअस फंक्शन हो जाएगा। अब इसका कर्व कैसे ड्रॉ करेंगे, तो कर्व के लिए तुम या यहीं देख लो, यहां पे क्या दे रखा है कि अगर मैं ना cot inverse cot x x के इक्वल होगा कब, जब एक्स हमारा कॉट इनवर्स के प्रिंसिपल रेंज में होगा। प्रिंसिपल रेंज क्या है, जीरो टू पाई, तो जीरो से पाई के बीच में देखो ये लाइन क्या हो गया, y is equal to x हो गया। यहां हमें जीरो हटाना पड़ा और ये पाई को हटाना पड़ा। पाई के क्रॉसपॉन्डिंग क्या होगा, वैल्यू क्या होगी इसकी, डिफाइन नहीं होगी ना, बिकॉज हमने डोमेन से पाई हटा रखा है ना, तो पाई के क्रॉसपॉन्डिंग वैल्यू को हमने यहाँ पे एक होल बना के हटाना पड़ा, ठीक है। उसके बाद क्या है कि इसका पीरियड पाई है, तब तो ये तो बहुत आसान हो गया, जैसा जीरो टू पाई वैसा पाई टू टू पाई, तो वैसा ही कर बना दिया pi to two pi, because ये तो इंटरवल मिल गया ना हमें जीरो से पाई तक, तो पाई से टू पाई का देखो सेम कर्व आ गया, टू पाई से थ्री पाई का एग्जैक्टली सेम, थ्री पाई से फोर पाई, फिर माइनस पाई से जीरो, ये भी इंटरवल तो पाई का इंटरवल है ना, तो जैसा ग्राफ बनाना जीरो से पाई वैसा ही बनेगा माइनस पाई टू जीरो। ये भी इंटरवल तो पाई का इंटरवल है, तो जैसा ग्राफ बना माइनस पाई से जीरो वैसा ही ग्राफ बनेगा माइनस टू पाई से जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो गया कि ये सारा जो पॉइंट है ये हट जाएगा, ये पॉइंट हटा नहीं है, अच्छा ये भी पॉइंट टू पाई है ना, डोमेन से हट जाएगा। अच्छा ये भी पॉइंट हट गया डोमेन में, ये भी डोमेन में नहीं है जहां होल है, और ये भी डोमेन में नहीं है, because cot inverse cot x का वैल्यू कभी भी पाई नहीं हो सकता है ना, because इसका जो रेंज है ना कॉट इनवर्स का, वो तो रेंज जीरो टू पाई और पाई तो एक्सक्लूडेड है। तो ये ग्राफ आ गया। अब सर जितने भी लाइंस दे रखे हैं ना, इन सारे लाइंस का इक्वेशन क्या है, स्लोप क्या है इसका, वन है। तो ये तो समझ में आ रहा है, ये line y is equal to x हो गया, एक्स माइनस पाई, ये तो ऑलरेडी बताया जा चुका है कि कैसे निकालेंगे हम इसका लाइन की इक्वेशन कैसे निकालेंगे। इसका अगर पूछा जाए कि तुम्हें रूट क्या है, तो रूट इसका तुम देख लो। अच्छा रूट सोचो क्या है इसका, अगर रूट पूछा जाए तो रूट बहुत सारे बच्चे क्या बोलेंगे, एन पाई, बट इसका रूट एन पाई नहीं है, इसका रूट ही नहीं है, because जो cot inverse cot x function है ना, कॉट इनवर्स कॉट एक्स जो फंक्शन है वो एक्स एक्सिस को कट ही नहीं कर रहा है, ये कट थोड़े ना कर रहा है, यहाँ पे तो होल है ना, तो इसका रूट नहीं है। इसका मतलब अगर मैं तुम्हें बोल दूं कि cot inverse cot inverse cot x अगर मैं जीरो के इक्वल दे दूं और बोलूं कि then find value of x, then find the value of x, मान लो ये अगर मैंने क्वेश्चन दे दिया तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा, नल सेट। ऐसा कोई x नहीं है जिस पर कॉट इनवर्स कॉट एक्स क्या हो जाए, जीरो हो जाए, ठीक है। अब दो कर्व और बच गया, y is equal to sec inverse sec x और y is equal to cosec inverse cos x। तो फिर वही बात, sec inverse sec x का डोमेन क्या होगा, क्या होगा, जो sec x का डोमेन होगा। Sec x का डोमेन क्या होता है, ऑल रियल नंबर से उस x को हटा दो जहां पे cos जीरो हो रहा है, तो cos कहाँ जीरो होता है, पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पे, तो ऑल रियल नंबर से हमने पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल को हटा दिया, तो ये क्या हो गया, सेक इनवर्स सेक एक्स का डोमेन हो गया, ठीक है। अब रेंज की बात करेंगे तो रेंज क्या होगा, जो सेक इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज होगा। सेक इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज क्या होता है, याद करो, जो कॉस टाइप का होता है प्रिंसिपल रेंज, बट उसमें से पाई बाई टू हट जाता है, तो ये हो गया प्रिंसिपल रेंज, ठीक है। उसके बाद पीरियड क्या होगा, तो पीरियड जो सेक एक्स का पीरियड है, सेक एक्स का पीरियड क्या होता है, जो कॉस एक्स का पीरियड है, कॉस एक्स का पीरियड क्या होता है, टू पाई। क्या ये फंक्शन कंटिन्यूअस है या डिसकंटिन्यूअस है, तो ये फंक्शन बिल्कुल डिसकंटिन्यूअस है, because sec x function discontinuous होता है। सेक एक्स फंक्शन जो होता है ना पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पे डिसकंटिन्यूअस होता है, तो ऑन the whole ये एक डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है। यहां तक बात क्लियर हो गया, डोमेन पता चल गया इस फंक्शन का, रेंज पता चल गया इस फंक्शन का, पीरियड पता चल गया इस फंक्शन का, ये भी पता चल गया फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। अब क्या होगा, Y is equal to ये sec inverse sec x x के इक्वल कब होगा? जब x हमारा, जब x हमारा सेक इनवर्स के प्रिंसिपल रेंज में हो। मतलब अगर x जो है, अच्छा रेंज मैंने क्या लिखा है, रेंज कुछ गड़बड़ लिख दिया है मैंने, ये रेंज गड़बड़ लिख दिया है, सॉरी, ये बच्चों इसको सही कर लेना, ये नहीं है कुछ भी, आर माइनस नहीं है रेंज। रेंज हमारा क्या है, zero to pi minus pi by two. <clears throat> तो अगर मैं बोलूं कि सेक इनवर्स सेक एक्स का वैल्यू एक्स के इक्वल कब होगा, जब एक्स हमारा सेक इनवर्स के प्रिंसिपल रेंज में हो। तो सेक इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज क्या होता है, zero to pi excluding pi by two, ठीक है। तो यहां से हमने क्या किया, zero to pi, pi by two तो रेंज में आ नहीं सकता है, इसका मतलब कि pi by two, y is equal to pi by two पे हमें क्या मिल जाएगा, होल मिल जाएगा, पाई बाई टू तो आ नहीं सकता है। उसके बाद क्या होगा, y is equal to x, तो ये हमारा बन गया, ठीक है। तो यहां से यहां तक तो पाई, ये इंटरवल हो गया पाई, और ये इंटरवल हो गया टू पाई, ठीक है, ये हो गया टू पाई। अब टू पाई के बाद का कर्व कैसा होगा, जैसा हमारा कर्व किसका हुआ है, जीरो से टू पाई, जीरो से पाई तक जैसा कर्व हुआ वैसे टू पाई से थ्री पाई होगा, ऐसे कर्व आ जाएगा। इसको हमने ज्वाइन कर देना है, यहां से यहां तक ज्वाइन कर देना है। तो अब ये मत बोलना कि ज्वाइन करने पे फंक्शन कंटिन्यूअस हो गया, फंक्शन अभी भी डिसकंटिन्यूअस है, ये होल आने का मतलब फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो गया, ठीक है। तो बस वही sec inverse sec x function का जो कर्व होगा ना, वो किस टाइप का होगा, बिल्कुल कॉस फंक्शन है ना उस टाइप का कर्व होगा। बट तुम्हें ध्यान में क्या रखना है कि जो line y is equal to pi by two line के क्रॉसपॉन्डिंग जहां भी कर्व को कट करेगा ना वहां पे होल कर देना है, because ये भी हमारा पॉइंट जो है ना ग्राफ पर नहीं आ सकता, because इसके क्रॉसपॉन्डिंग y का वैल्यू क्या है पाई बाई टू, और पाई बाई टू रेंज में नहीं है, तो ये सारे होल आ जाएंगे और बिल्कुल कॉस टाइप का कर्व होगा, ठीक है। यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। <clears throat> अब अगर मैं तुम्हें बोलूं कि इस फंक्शन का डोमेन क्या है, तो डोमेन तो पता ही है, रेंज भी पता है, पीरियड भी पता है, डिसकंटिन्यूटी भी पता है। अब ये सब जो हमारे पास क्या बोलते हैं, ये इन सब लाइंस का इक्वेशन तो आराम से लिख सकते हो। स्लोप क्या है इसका, one minus one, one minus one, और लाइन की इक्वेशन कैसे लिखेंगे, वही y, y minus y one is equal to slope times x minus x one. इसको यूज करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगी, डिफरेंट लाइन की इक्वेशन, ठीक है। और तो कुछ बचा, बचा नहीं। बाउंडेड है तो क्या, बिल्कुल बाउंडेड है। अगर मैं तुम्हें इसका बोलूं कि रूट्स क्या होगा, इसका रूट्स क्या होगा, तो रूट्स बताओ, ये देखो क्या होगा, रूट जो होगा वो होगा two n pi, n belongs to Z.
यही रूट होगा ना। देख लो ये फंक्शन कहाँ कट कर रहा है, मतलब इवन मल्टीपल ऑफ पाई पर एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, तो रूट क्या हो जाएगा, टू एन पाई। तो ये हमारा किसका कर्व हो गया, सेक इनवर्स सेक एक्स का, कोई दिक्कत नहीं है। अब आ जाओ बच्चों, y is equal to cosec inverse cosec x, इसका कर्व देखते हैं। तो इसके कर्व के लिए फिर वही कहानी, सेम स्टोरी है कि डोमेन क्या होगा, जो कॉसेक का एक्स का डोमेन होगा। कॉसेक एक्स का डोमेन क्या होता है, ऑल रियल नंबर से उस एक्स को हटा दो जिस एक्स पर, अ, साइन एक्स जीरो हो जाए, बिकॉज कॉसेक एक्स किसके इक्वल होता है, वन अपॉन साइन एक्स के इक्वल होता है। तो साइन एक्स कहाँ जीरो होता है, एन पाई पे। तो ऑल रियल नंबर से हमने एन पाई हटा दिया तो वो क्या हो गया, कॉसेक इनवर्स एक्स फंक्शन का क्या मिल गया, डोमेन मिल गया। रेंज क्या होगा, जो कॉसेक इनवर्स, कॉसेक इनवर्स का जो प्रिंसिपल रेंज होगा। अब कॉसेक इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज किसके टाइप का मिलता है, साइन से मिलता है। सेक इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज कहाँ से मिलता है, कॉस से। कॉस का क्या होता है, zero to pi, pi by two नहीं होता उसमें, ये माइनस पाई बाई टू नहीं होता है। सेक में क्या होगा, माइनस पाई बाई टू भी आ जाएगा। और कॉसेक का किससे मिलेगा, साइन इनवर्स से। साइन इनवर्स का होता है ना minus pi by two to pi by two, but cosec inverse में क्या होगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में से हमें जीरो को भी हटा देना है। पीरियड की बात करेंगे तो बिल्कुल पीरियोडिक फंक्शन है। तो कॉसेक इन, कॉसेक का पीरियड क्या है, जो साइन का पीरियड है, साइन का पीरियड क्या है, टू पाई। अगर मैं बोलूं कंटिन्यूअस है या डिसकंटिन्यूअस है तो ये बिल्कुल डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है, बिकॉज जो कॉसेक एक्स फंक्शन है ये खुद एक डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है। कॉसेक एक्स हमारा फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है ना, कॉसेक एक्स फंक्शन होता है ना ऐसे करके ऊपर यू बनता है नीचे यू बनता है, तो डिसकंटिन्यूअस होता है ना, एक ऊपर यू एक नीचे यू। कॉसेक एक्स और सेक एक्स का फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होता है। कॉसेक एक्स कहाँ डिसकंटिन्यूअस होता है, कॉसेक एक्स, अ, एन पाई पर डिसकंटिन्यूअस होता है। जिस पॉइंट पर साइन एक्स जीरो होता है उस पॉइंट पर कॉसेक एक्स फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होता है। और सेक एक्स फंक्शन कहाँ डिसकंटिन्यूअस होता है, जिस पॉइंट पर कॉस फंक्शन जीरो होता है। तो ये भी बात आगे समझ में। अब आ जाते हैं फाइनल इसके कर्व पे। फिर वही बात कि अगर मैं बोलूं कि, हम्म, cosec inverse cosec x, x के इक्वल कब होगा, तो cosec inverse cosec x, x के इक्वल तभी होगा जब एक्स हमारा कॉसेक इनवर्स फंक्शन के प्रिंसिपल रेंज में हो। प्रिंसिपल रेंज क्या होता है, minus pi by two to pi by two excluding zero. तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में y is equal, line y is equal to x आ गया, बट जीरो छोड़ना होगा बिकॉज जीरो रेंज में नहीं आ सकता, ये छोड़ना होगा। टू पाई है इसका, अ, फिर यहां तुम देख लो। उसके बाद क्या होगा, <clears throat> इसका जो कर्व होता है ना कॉसेक इनवर्स का, बिल्कुल साइन टाइप का होता है, जैसे साइन में सेक में क्या था, सेक का कर्व मैंने क्या बोला, कॉस टाइप का होता है, बट हमें क्या करना है, पाई बाई टू हटा देना है, ठीक है। और कॉसेक इनवर्स का साइन टाइप का होता है, बट हमें क्या करना है, मतलब पाई के मल्टीपल्स को हटा देना रेंज से, पाई के इंटीग्रल मल्टीपल्स को। ऐसे ही तो होता है साइन इनवर्स का भी, माइनस पाई बाई टू, ये माइनस पाई बाई टू है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो ये हमारा आ गया कर्व। अब यहाँ पे जीरो से पाई बाई टू, तो टू पाई के आगे ऐसा ही कर्व होगा, जो जीरो से पाई बाई टू होगा ऐसा कर्व होगा। इसको हमने ज्वाइन किया स्ट्रेट से, फिर इसको ऐसे ज्वाइन कर दिया, मिला दिया, ये कर्व आ गया किसका, कॉसेक इनवर्स कॉसेक एक्स का। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात क्या है कि अगर मैं फिर वही बात की, अगर मैं बोलूं कि इस फंक्शन का रूट क्या है, तो फिर सोचो रूट क्या है एक मिनट के लिए। बहुत बच्चे रूट बोलेंगे एन पाई। क्यों एन पाई? क्योंकि एन पाई पे क्या कर रहा है ये जो लाइन ये है, क्या बोलते हैं, कॉसेक इनवर्स कॉसेक एक्स जो है एन पाई पे क्या कर रहा है, एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, बट ऐसी कोई बात तो है नहीं, एक्स एक्सिस को ये किसी पॉइंट पे नहीं कट कर रहा है। तो अगर इसका रूट अगर मैं बोला जाऊं कि ऐसे मैं बोलूं कि कॉसेक इनवर्स कॉसेक इनवर्स अगर कॉसेक एक्स लिखा है, अगर इसको जीरो के इक्वल किया, या मैंने क्वेश्चन ही ऐसे पूछ लिया कि ऐसे लिख लिया, एक चलो क्वेश्चन मैंने बोल दिया, if cosec inverse cosec x is equals to zero then find the value of x का। तो इसका एक लाइन में आंसर होगा, क्या आंसर होगा, cosec inverse x is equal to five, क्या हो गया, नल सेट। दूसरी बात क्या है हमारे पास कि अब फिर वही लाइन की इक्वेशन लिखनी है, तो लाइन की इक्वेशन के लिए क्या होगा, इसका स्लोप क्या होगा, इसका slope m is equal to one, इसका स्लोप क्या होगा, m is equal to minus one, again इसका स्लोप क्या होगा, m is equals to one, m is equals to minus one, फिर यहाँ पे m is equals to one था तो ये क्या हो जाएगा, m is equals to minus one, m is equals to one. अब स्लोप निकालने के लिए तो खुद ही line y is equal to x है, इसका स्लोप माइनस वन है, उसके बाद ये किस पॉइंट से पास कर रहा है, पाई कॉमा जीरो से, तो उसका ये इक्वेशन आ जाएगा। तो ये था हमारा कॉसेक इनवर्स, ये कॉसेक इनवर्स कॉसेक एक्स का कर्व। और अभी तक मैंने जितने भी कर्व्स बताए ये याद कर रखो कि ये काफी इंपॉर्टेंट है, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या करना है कि एक तो इसकी अच्छा मैंने एक एक्सप्लेनेशन दे दिया कि ये कर्व्स कैसे जनरेट हो रहा है, मतलब कैसे बन रहे हैं। दूसरी बात क्या है कि इस कर्व को रट जाना है। देखो साइन इनवर्स और कॉसेक इनवर्स का कर्व, बिल्कुल एक जैसा है। कॉस इनवर्स और सेक इनवर्स का कर्व वो भी एक जैसा है, और टैन इनवर्स और कॉट इनवर्स का कर्व एक जैसा है। जैसे साइन इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज क्या होता है? साइन इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज होता है minus pi by two to pi by two, sine inverse का प्रिंसिपल रेंज। तो कॉसेक इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज क्या होता है? कॉसेक इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज होता है minus pi by two to pi by two, बस उसमें से जहाँ साइन जीरो हो रहा है ना उसको हटा देना है। एक जगह जीरो हो रहा है जीरो पे, तो जीरो को हटा दिया। याद रखना बहुत आसान है। कॉस और सेक का प्रिंसिपल रेंज एक जैसा है। कॉस का प्रिंसिपल रेंज क्या हमारा? कॉस का प्रिंसिपल रेंज है जीरो टू पाई, और सेक का प्रिंसिपल रेंज क्या है? सेक का प्रिंसिपल रेंज है जीरो टू पाई, बस उसमें से क्या हटा देना है? पाई बाई टू। फिर टेन और कॉट का एक जैसा है, ठीक है, ओके।